नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब। तो मैं उपस्थित हो चुकी हूं आपके अगले वीडियो लेक्चर के साथ, जिसमें हम बात करेंगे महाकवि सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला के उपन्यासों की और इनकी कहानियों की। इससे पहले का जो व्याख्यान था उसमें मैंने इनकी काव्य कृतियों की चर्चा की थी, बहुत विस्तृत चर्चा थी। उस आ, का आनंद लेने के लिए और बहुत विस्तृत रूप से जानने और समझने के लिए आप मेरा पिछला वीडियो लेक्चर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्याख्यान, जिसमें हम बात करेंगे इनके उपन्यासों की। सबसे पहले जो इन्होंने उपन्यास लिखा, इनका पहला उपन्यास था अप्सरा। पहला उपन्यास था इनका अप्सरा। देखिए, निराला जी जो है वो उपन्यास लेखन करना नहीं चाहते थे। उपन्यास लेखन करना इनकी मजबूरी थी, क्योंकि कव, कविताओं से इतना अधिक पैसा नहीं मिल पा रहा था, कविताओं से रॉयल्टी नहीं मिल पा रही थी। इस कारण से मजबूरी वश इन्हें उपन्यास लिखने पड़े थे, क्योंकि उपन्यास लिखना जो है वो इन्हें अच्छा नहीं लगता था। केवल धन कमाने के लिए, केवल पैसा अर्जित करने के लिए या फिर अपना जीवन चलाने के लिए इन्हें उपन्यासों का और कहानियों का सहारा लेना पड़ा था। तो जब आ, किसी आ, कार्य में हमारी रुचि ना हो और मजबूरी वश हमें वो कार्य करना पड़े तो उसमें वह पारंगता और वह निपुणता नहीं आ पाती जो हम किसी रुचिकर कार्य को करने में ला सकते हैं। इसी कारण से निराला जी के उपन्यास हिंदी साहित्य में वह स्थान नहीं बना पाए जो कि प्रेमचंद के उपन्यास बना पाए। ठीक है, परंतु फिर भी हम इनके उपन्यासों का अध्ययन करते हैं क्योंकि बहुत बार परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। तो पहला जो इनका उपन्यास था इसका नाम था अप्सरा, जो इन्होंने प्रकाशित करवाया था 1931 ईस्वी में। और इसमें क्या है, इसमें मूलतः एक वेश्या की समस्या को उठाया गया है और उस वेश्या का नाम था कनक। कनक नाम की वेश्या की समस्या को उठाते समय जो निराला जी हैं वो एक संदेश देना चाहते हैं समाज में कि एक विदुषी वेश्या जो है वो किसी भी प्रकार से दूसरों से हीन नहीं होनी चाहिए। तो वो और अपने उपन्यास में वो क्या है, उस वेश्या पुत्री का विवाह एक कुलीन वर्ग से, एक कुलीन वर्ग के राजकुमार से करवा देते हैं और रूढ़ियों को या परंपरा को तोड़ने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो दूसरा जो इनका उपन्यास था जिसका नाम था अलका। अप्सरा पहली पहला उपन्यास था अप्सरा, दूसरे दूसरा उपन्यास था अलका। देखिए कितनी रोचक बात है कि चाहे काव्य संग्रह हैं, चाहे फिर उपन्यास हैं, निराला जी ने प्रत्येक काव्य संग्रह और प्रत्येक उपन्यास का जो नाम दिया वो स्त्री नामों पर ही आधारित है, लड़कियों के नामों पर ही आधारित है। ठीक है, तो अप्सरा 1931 ईस्वी में, अलका 1933 ईस्वी में। अलका जो है वो मूलतः बेकारी की समस्या पर आधारित है। इसमें इसके चार मुख्य पात्र हैं, अजीत, विजय, स्नेह शंकर और अलका। ठीक है, और ये क्या करते हैं, इस कहानी के माध्यम से इन्होंने किसानों की निरीहता, मजदूरों की दीनता और सामंतीय जीवन के विषय में समझाया है। उसके बाद इनका तीसरा जो उपन्यास है उसका नाम है निरुपमा, कब प्रकाशित हुआ था? 1936 ईस्वी में। और चौथा उपन्यास है इनका प्रभावती। प्रभावती उपन्यास भी इनका 1936 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। और यह क्या है, ऐतिहासिक और रोमांस, रोमांचवादी उपन्यास है, ऐतिहासिक रोमांसवादी उपन्यास है। इसमें क्या है, मध्य युग के सामंतीय जीवन के विषय में बताया हुआ है, उनकी स्थिति को दर्शाया हुआ है। अप्सरा, अलका, निरुपमा, प्रभावती और पांचवा था इनका चोटी की पकड़। चोटी की पकड़ जो कब प्रकाशित हुआ था? 1944 ईस्वी में। और यह क्या है, यह अधूरा है। निराला जी जो है वो इसके चार अंक लिखना चाहते थे, परंतु इसका एक भाग ही लिख पाए और तीन भाग इसके नहीं लिख पाए, तो इस कारण से ये क्या है, अधूरा है। और छठा इनका उपन्यास है काले कारनामे। काले कारनामे, यह भी क्या है, अधूरा है। और सातवां था इनका चमेली, जो 1941 में इन्होंने लिखना शुरू किया और यह भी अधूरा है। इसके केवल और केवल आठ पेज ही इन्होंने लिखे हैं। और आठवां इनका उपन्यास था इंदुमती। इंदुमती, और यह इंदुमती भी क्या है, अधूरा है। इंदुमती भी क्या है, अधूरा है।
ठीक है, इसके केवल ये चार ही पेज लिख पाए। तो ये क्या थे? ये थे इनके उपन्यास। कौन कौन से? अप्सरा 1931 में प्रकाशित हुआ, अलका 1933 ईस्वी में प्रकाशित हुआ, निरुपमा 1936 में, प्रभावती भी 1936 ईस्वी में, चोटी की पकड़ 1944 में अधूरा उपन्यास है, काले कारनामे भी अधूरा है, चमेली 1941 अधूरा है और इंदुमती भी अधूरा है। तो इनके अधूरे उपन्यासों की संख्या कितनी है? चार, और चार ही इनके पूर्ण उपन्यास हैं। कुल उपन्यास इनके थे आठ। ठीक है, तो इन सबको आप नोट कर लीजिएगा। और अब हम इनके दो इन्होंने कथात्मक रेखा चित्र लिखे जो कि बहुत प्रसिद्ध हैं, उनकी बात करेंगे। रेखा चित्र है इनके कथात्मक रेखा चित्र। अब हम इनके रेखा चित्रों की बात करते हैं जिन्हें क्या कहा जाता है? कथात्मक रेखा चित्र। रेखा चित्र और कौन-कौन से हैं ये? एक का नाम है कुल्ली भाट, जो कब प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। और दूसरे का नाम है बिल्लेसुर बकरिहा, बिल्लेसुर बकरिहा, जो कब प्रकाशित हुआ? 1941 ईस्वी में। तो अब हम इनके कहानी संग्रहों की बात करें तो इनके कहानी संग्रह, पहला इनका कहानी संग्रह था जिसका नाम था लिली, 1931 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। दूसरा कहानी संग्रह था इनका सखी, जो 1935 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और इसी सखी को क्या है, 1945 ईस्वी में चतुरी चमार नाम से प्रकाशित करवाया गया। नोट कर लीजिएगा, सखी को ही, सखी को ही 1945 में चतुरी चमार नाम से प्रकाशित करवाया गया। इसमें अंतर केवल इतना था कि जो चतुरी चमार जो कहानी है वो सबसे पहले डाल दी गई या सबसे पहले रखी गई। ठीक है, तो लीली प्रकाशित हुआ था 1931 में, कहानी संग्रह था, सखी 1935 में, और सक, ये जो सखी को ही 1945 में चतुरी चमार नाम से प्रकाशित करवा दिया गया। और इनका मिलता है जिसका नाम था देवी, और जो प्रकाशित हुआ था 1948 ईस्वी में। इसमें दस कहानियाँ हैं। कितनी कहानियाँ हैं इसमें? दस कहानियाँ हैं, परंतु जो नौ कहानियाँ हैं वो पुराने कथा संग्रहों से ली गई है। केवल एक कहानी नई है जिसका नाम है जानकी। कौन सी कहानी नई है? जानकी जो कहानी है वही केवल नई है। पुरानी जो कहानियाँ हैं वो नौ कहानियाँ हैं। और किस नाम से फिर इसको प्रकाशित करवाया गया? 1948 में देवी नाम से इसको प्रकाशित करवाया गया। तो इनके चार कहानी संग्रह आपको मिल सकते हैं, लीली, सखी, देवी और चतुरी चमार। परंतु मूलतः अगर हम देखें तो यही दो मुख्य हैं, इनमें तो केवल और केवल नाम का ही परिवर्तन किया गया है। ठीक है, तो कहानी संग्रह आपने समझ लिए। कथात्मक रेखा चित्र कौन कौन से थे? कुल्ली भाट और बिल्लेसुर बकरिया। कहानी संग्रह है लीली, सखी, चतुरी चमार और देवी। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि ये व्याख्यान आपको बहुत पसंद आया होगा और प्रत्येक विस्तृत जानकारी आपको मिल रही होगी। और अगर आपको लग रहा है कि बहुत फ़ायदा आपका हो रहा है, बहुत कुछ आपको सीखने को मिल रहा है, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। इससे अगली जो वीडियो है उसमें हम इनके संपादकत्व के विषय में, इनके निबंध संग्रहों की और इनकी आलोचना के विषय में बहुत विस्तृत रूप से बात करेंगे। बहुत तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।